नमस्कार दोस्तों, थंबनेल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि हम आज किस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप इंडिया, नेपाल, श्रीलंका में रहते हैं तो आपने बहुत कम एज के बाबा तो ज़रूर देखे होंगे, जो महज 20 से लेकर 30 साल की छोटी सी उम्र में बाबा बन जाते हैं। और कमाल की बात तो ये है कि आज के पढ़े लिखे लोग इन बाबा के चक्कर में फंस भी जाते हैं, उनके ऊपर अटूट विश्वास भी करने लगते हैं। अगर हम रामायण जो कि वाल्मीकि जी के द्वारा लिखी गई है उसके अकॉर्डिंग देखें तो उसमें क्या लिखा हुआ है? उसमें लिखा हुआ है कि उपजी एक संग जग माही, जलज जो की जिम गुण बिगलाही, सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलत अगाधु। इसका अर्थ है, ये एक बेसिकली एक दोहा था जो कि रामायण में लिखा हुआ है। इसका अर्थ है, अर्थ समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोक की तरह उनके गुण अलग-अलग होते हैं। अगर आपको यहाँ पे जोक समझ में नहीं आया तो जोक है लीच, जिसे हम इंग्लिश में लीच बोलते हैं, जो कि हमारे शरीर से चिपक जाती है और खून खून चूसना स्टार्ट कर देती है। तो, आ, तो हम इसे दोबारा से समझने की कोशिश करते हैं। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोक की तरह हैं, उनके गुण अलग-अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु इसी तरह साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उभारने वाला होता है, और असाधु मदिरा के समान, मतलब कि शराब के समान मोह, प्रमाद और जड़ा जड़ता उत्पन्न करने वाला है। मतलब कि जो मोह कर ले आपको, प्रमाद कर ले और जो आपके अंदर झूठी आशंका जगाते, जड़ता जो आपके अंदर झूठी भावनाएं लेके आए, झूठी आशंका जगाए, उसे बोलते हैं जड़ता, उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। इसका मतलब है दोनों को उत्पन्न करने वाला भी एक ही है, हम इंसान और ये दुनिया। तो गाइस ये था इस दोहे का मतलब। इस दोहे के हिसाब से जो संत होता है वो मृत्यु रूपी संसार से उभारने वाला होता है, और जो असंत होता है, जो असाधु होता है, वो क्या होता है, वो आपको मोह करेगा, प्रमाद और आपके जो फीलिंग्स होती है ना उनके साथ खेलने की कोशिश करेगा, वो असाधु होता है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि कौन संत होता है और कौन असंत होता है। इसी तरह अगर देखा जाए तो, तो जो आज के बाबा हैं, जैसे कि dhirendra krishna shastri हुआ, और भी बहुत सारे बाबा हैं इंडिया में, जिसने इन लोगों ने वर्ड का मतलब ही बदल कर रख दिया। उन्होंने इस वर्ड को महज एक business बना के रख, क्योंकि इंडिया में कोई सा भी business फ्लॉप हो जाएगा, लेकिन एक साधु का business कभी फ्लॉप फ्लॉप नहीं होता है। कभी कभी तो मन में आता है, यूथ हमारा पढ़ाई क्यों करता है, वो सब भी यही करने लगे, सब साधु बन जाए एक तरफ से तो इंडिया का इकोनॉमी एकदम से बूस्टअप हो जाएगा, क्योंकि साधु जो बनता है वो हमेशा वो तुरंत बहुत जल्दी रिच होता है। तो अगर सारे साधु बन जाएंगे तो सोचिए आप कितनी जल्दी इंडिया की जो इकोनॉमी है वो कितनी जल्दी बढ़ेगी। अपने आप को धर्म ज्ञानी कहने वाले ये लोग धर्म को ही फॉलो नहीं करते हैं। जैसे कि मैंने ऊपर पढ़ा था अभी दोहा, उसके अकॉर्डिंग अपने आप को धर्म ज्ञानी कहने वाले ये लोग धर्म को ही फॉलो नहीं करते। Dhirendra Krishna Shastri mind reading की ट्रिक यूज़ करके, एक जो माइंड रीडिंग की ट्रिक है उसे यूज़ करके अपनी सिद्धि, उसको अपनी सिद्धि बता रहा है। आप समझ रहे हैं ना, जैसे सुहानी शाह भी कर लेते हैं, एक फेमस मैजिशियन है सुहानी शाह, जो ऐसी dhirendra krishna shastri जैसी माइंड रीडिंग ट्रिक्स को फॉलो करती है। तो क्या उसे भी बाबा बन जाना चाहिए था? लेकिन वो एक एंटरटेनमेंट पर्पज़ के एंटरटेनमेंट पर्पज़ से के लिए दिखाती है ओनली, बट इन्होंने ये business बना रखा है। तो आप खुद समझदार, आपको खुद ये चीज़ समझनी होगी। कमाल की बात तो ये है कि इंडिया में इनके जैसे और भी बाबा हो चुके हैं, जैसे कि नारायण साईं, जिनकी नेटवर्थ थी फाइव थाउजेंड करोड़ की। आप समझ सकते हैं ना, फाइव थाउजेंड करोड़ की एक बाबा की नेटवर्थ। और स्वामी असीमानंद, स्वामी सच्चिदानंद, गुरमीत राम रहीम सिंह, ऐसे और भी बहुत सारे बाबा हैं। मैंने सारे कवर नहीं कर सकता क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, बट मैं आपको कुछ बताता हूँ। और लोग फिर भी इतने बाबा हो चुके हैं, पकड़ चुके हैं, ये बाबा सब पकड़ चुके हैं, ये फ्रॉड्स में पकड़ चुके हैं, लेकिन फिर भी लोग अंधा विश्वास करना नहीं छोड़ते हैं। तो मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि अपनी आंखें खोलिए, अंधा विश्वास करना बंद कीजिए। आपको सब पता है क्या सही है क्या गलत है। मैं कभी भी ये नहीं कहता हूँ कि आप भगवान पे विश्वास करना बंद कीजिए। भगवान पे विश्वास कीजिए, बाबाओं पर नहीं। भगवान पे बिलीव करिए, राम पे बिलीव कीजिए, कृष्णा पे बिलीव कीजिए, बट इन बाबाओं पे नहीं। इन बाबाओं के चक्कर में आप पड़ के सिर्फ और सिर्फ अपना समय और पैसा दोनों की बर्बादी करते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।